कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Astro Sach पर। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारे घर में मौजूद कुछ साधारण सी चीजों में इतनी अधिक पॉजिटिव पूजा होती है कि यदि इन चीजों को तकिए के नीचे रखकर सोते हैं तो इसके आपको इतने शुभ परिणाम प्राप्त हो सकते हैं जिस कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते। यह चीजें आपके जीवन की कई परेशानियों का अंत भी करने में समर्थ होती है। दोस्तों, जीवन में हमें कई बार मुसीबतों और असफलताओं का सामना करना पड़ता है जिसकी हमें कोई उम्मीद नहीं होती है। हमें लगता है कि हमारा भाग्य ही खराब है। अनेकों प्रयत्न करने पर भी हमें निराशा ही हाथ लगती है। इतना ही नहीं, निरंतर पूजा पाठ करने पर भी हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। न तो हमारे पैसों की बचत होती है और न ही व्यवसाय में वृद्धि होती है। मित्रों, इन सभी का कारण हमारे जीवन में चल रहे कुंडली दोष और वास्तु दोष होते हैं। हमारे वेद ग्रंथों में बताया गया है कि जीवन में निरंतर असफलता मिलना या शारीरिक स्वास्थ्य बिगड़ते रहना, इन सभी के प्रमुख कारण घर में मौजूद वास्तु दोष और कुंडली दोष हो सकते हैं। इतना ही नहीं, ज्योतिष शास्त्र में कुछ साधारण से उपाय करने से हम अपने भाग्य को परिवर्तित कर सकते हैं। मात्र आप अगर सोते समय तकिए के नीचे वेद ग्रंथों में बताएं किसी भी एक चीज को रखकर सोते हैं तो आपका भाग्य परिवर्तित हो जाएगा। इतना ही नहीं, जीवन में कभी भी अशुभ घटना आपके साथ नहीं होगी। साथ ही जीवन का प्रत्येक दिन आपके लिए एक नई पॉजिटिव पूजा लेकर आएगा। साथ ही दोस्तों, आपके सोने के तरीके का प्रभाव भी आपके जीवन पर पड़ता है। शास्त्रीय और वैज्ञानिक दोनों ही दृष्टिकोण से अगर सही दिशा में सिर रखकर सोते हैं तो इसका हमारे स्वास्थ्य और जीवन पर बहुत ही पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है। अगर अनजाने में ही गलत दिशा में सिर रखकर सो रहे हैं तो यह आपके जीवन में कई सारी समस्याएं खड़ी कर सकता है। आप एक दिन गलत दिशा में सिर रखकर सोकर अवश्य देख लें, जागने के बाद आपका मन अचानक ही नकारात्मकता से भर जाएगा। इसलिए सोते समय आपको सही दिशा की ओर सिर करके ही सोना चाहिए। इससे आपको नींद भी अच्छी आएगी और इसका आपकी आर्थिक स्थिति पर भी पॉजिटिव प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिशा में सिर रखकर सोने से आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। गरुड़ पुराण के अनुसार दक्षिण की ओर सिर रखकर सोने से मनुष्य की आयु लंबी होती है।
साथ ही आप सभी प्रकार की मानसिक परेशानियों से बचे रहेंगे। यदि किसी प्रकार का मानसिक तनाव भी आता है तो इसका नेगेटिव प्रभाव आप पर नहीं ही पड़ेगा। दक्षिण दिशा की ओर पैर रखकर सोना अशुभ माना गया है, इससे मनुष्य की आयु कम होने लगती है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो दक्षिण में पैर करके सोने से पृथ्वी के चुंबकीय धारा पैरों से प्रवेश करती है और मस्तिष्क से बाहर निकलती है, जिससे हमारी दिमाग पर प्रेशर बढ़ता है और हमारी नींद खराब हो जाती है। वास्तुशास्त्र में दूसरी सबसे महत्वपूर्ण दिशा बताई गई है पूर्व दिशा। यदि आप दक्षिण में सिर रखकर सो नहीं सकते हैं तो आप पूर्व दिशा की ओर सिर करके सो सकते हैं। पूर्व दिशा भी सोने के लिए श्रेष्ठ मानी गई है, क्योंकि सूर्य पूर्व की ओर से पश्चिम दिशा की ओर जाते हैं। इससे ऊर्जा का प्रवाह भी सही से होते हैं। साथ ही वेद ग्रंथों के अनुसार पूर्व दिशा में सिर करके सोने से व्यक्ति का विकास होता है और बुद्धि क्षमता अधिक बढ़ जाती है। इसलिए खासकर विद्यार्थियों को पूर्व की ओर सिर करके सोना चाहिए, इससे विद्यार्थियों की एकाग्रता भी बढ़ती है। अगर अपने घर में अकेले कमाने वाले हैं या फिर आप नौकरी या व्यवसाय करते हैं तो आपके लिए पूर्व दिशा में पैर करके सोना उत्तम फलदायी होगा। आइए अब जानते हैं सोते समय हमें अपने तकिए के नीचे कौन सी चीजें रखनी चाहिए। सबसे पहली चीज दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र और वास्तुशास्त्र कहता है, अगर आपके जीवन में पॉजिटिव ऊर्जा रहती है तो आपको जीवन में सभी सफलताओं की प्राप्ति होती है। इसलिए प्रत्येक दिन की शुरुआत पॉजिटिव ऊर्जा से करनी चाहिए। पॉजिटिव ऊर्जा से दिन की शुरुआत करने के लिए रात में तकिए के नीचे कोई भी लोहे से बनी वस्तु रखकर सोना चाहिए। ऐसे में रात्रि में सोने के बाद किसी भी प्रकार की नेगेटिव शक्ति ना तो आपके पास है सकती है, न ही आपको परेशान कर सकती है। सोते समय तकिए के नीचे लोहे की वस्तु रखने से आपके ऊपर किसी भी प्रकार की टोटके का या तंत्र का प्रभाव भी नहीं पड़ता है। जब अगले दिन आप जानते हैं तो आप तरोताजा महसूस करते हैं। आपके दिन की शुरुआत पॉजिटिव होती और आप हर कार्य को स्कूटी के साथ करने लगते हैं। अगर आपको निरंतर असफलताओं का सामना करना पड़ रहा है या फिर आप जिस भी व्यवसाय और कार्य को शुरू कर रहे हैं और उसमें अड़चन निर्माण हो रही है, कोई रुकावट पैदा कर रहा है या आपको कार्यों में प्रगति नहीं मिल रही है या उससे फायदा नहीं हो रहा है, तब आपको रात को सोते समय तकिए के नीचे सोने या चांदी कम से कम रखकर सोना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में माना जाता है कि सोने या चांदी का सिक्का सिरहाने रखकर सोने से भाग्य परिवर्तित हो जाता है और मां लक्ष्मी की उस मनुष्य पर कृपा होती है। अगर आपको नेगेटिव और डरावने सपने अधिक आते हैं या नेगेटिव विचार आते हैं तो आपको सोते समय लहसुन की कली को तकिए के नीचे रखकर सोना चाहिए। लहसुन पॉजिटिव ऊर्जा का प्रतीक होता है, जो हमारी नेगेटिव ऊर्जा को कम करके शरीर में पॉजिटिव ऊर्जा का संचार कर देता है। इस उपाय को करने से जीवन में सकारात्मकता बनी रहती है। साथ ही अच्छी नींद लेने के लिए भी इस उपाय को किया जा सकता है। लंबी आयु और सुखी जीवन के लिए अच्छी नींद की बहुत आवश्यकता होती है। जब आपकी नींद अच्छी तरह से होगी तो आपकी बुद्धि भी तेज हो जाती है और आप हर काम को सही से कर पाते हैं। अगर आप धन संबंधी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आपको रात को सोते समय अपने सिरहाने में मूली रखकर सोना चाहिए। उसे सुबह उठने के बाद भगवान शिव के मंदिर में दान कर देना चाहिए। ऐसा करने से धन संबंधी सभी समस्याओं का निवारण होता है। साथ ही राहु, केतु और शनि ग्रह का प्रभाव भी कम होता है। अगर आपकी पारिवारिक रिश्तों की स्थिति ठीक नहीं है या आपका व्यवस्था ठीक ढंग से नहीं चल रहा है या फिर पैसों की कोई बचत नहीं हो रही है नहीं, तो आपको ज्योतिष शास्त्र में बताया गया एक उपाय प्रमुख तौर पर करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रात को सोते समय थोड़ी सी मूंग दाल को हरे रंग के कपड़े में बांधकर तकिए के नीचे नीचे रखकर सो जा आना चाहिए। फिर सुबह इसको स्नान करने के पश्चात मां दुर्गा के मंदिर अर्पित कर देना चाहिए। इस उपाय को करने से व्यवसाय और आय में वृद्धि होती है, साथ ही पारिवारिक रिश्ते भी मधुर होते हैं, पैसों की बचत भी होती है। दोस्तों, अगर आपके मन में किसी प्रकार का वहम हो अथवा आपको किसी बुरी शक्ति से अकारण ही डर लग रहा है या आपको अचानक की मृत्यु का भय सताने लगा है, आपका मन चिंताओं से भरा हुआ है, कुछ भी करने पर मन शांत नहीं हो रहा है, तो आपको सबसे पहले एक बार हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए और हनुमान चालीसा को अपने सिरहाने रखकर सोना चाहिए। हनुमान जी आपकी बुरी शक्तियों से रक्षा करते हैं और आपका मनोबल भी बढ़ता है। इसके अलावा दुर्गा सप्तशती भी सिरहाने रखकर सोने से डर और तनाव से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु दोष के कारण आपके जीवन में शोक और निराशा है।
किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिल रही है अथवा अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो सोते समय तकिए के नीचे रखकर अवश्य होना चाहिए। इस उपाय से राहु का अशुभ प्रभाव खत्म हो जाता है। तकिए के नीचे इलायची रखकर सोने से भी व्यक्ति की कर से जुड़ी समस्या खत्म होती है, साथ ही व्यक्ति को गहरी नींद आने में मदद मिलती है। दोस्तों, हल्दी को वेद ग्रंथों में बहुत अधिक महत्वपूर्ण यंत्र माना गया है। इसका उपयोग तंत्र साधना के साथ ही प्रत्येक प्रकार की पूजा में किया जाता है। हल्दी में कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है। यदि आप एक कपड़े में हल्दी की गांठ बांधकर तकिए के नीचे रखकर सोते हैं तो इसके आपको कई प्रकार के लाभ प्राप्त हो सकते हैं। आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहता है, साथ ही आर्थिक तंगी भी दूर होती है। अगर किसी व्यक्ति का गुरु ग्रह कमजोर है तो उसे भी अपने तकिए के नीचे हल्दी की गांठ रखकर सोना चाहिए। इससे गुरु ग्रह को मजबूती और नौकरी और व्यापार में काफी तरक्की मिलती है। दोस्तों, अगर सूर्य कुंडली में मजबूत हो तो व्यक्ति को हर कार्य में यश प्राप्त होता है। इसीलिए सूर्य को मजबूत करने के लिए आप तांबे के बर्तन में पानी भरकर बेड के नीचे अवश्य रखें और सुबह उठने के पश्चात उस जल को ग्रहण करें। इससे आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा और कार्यों में सफलता भी मिलती है। इसके अलावा अगर आप अधिक शुभ परिणाम प्राप्त करना चाहते हैं तो तकिए के नीचे लाल चंदन रखकर सो जाएं। इससे आपको सूर्य देव की कृपा प्राप्त होगी और आपका कोई भी कार्य निष्फल नहीं होगा। यदि पति पत्नी के बीच बार बार वाद विवाद होता है, रिश्ते में खटास है, दोनों के बीच किसी भी बात पर एक राय नहीं बन रही है, तो इसके लिए आप ज्योतिष शास्त्र में बताया गया महत्वपूर्ण उपाय कर सकते हैं। आप सोते समय तकिए के नीचे थोड़ा सिंदूर अवश्य रखें और अगले दिन यह सिंदूर हनुमान जी के चरणों में अर्पित करें। इससे घर से क्लेश दूर होता है और पति पत्नी के जीवन में सुख शांति बनी रहती है। दोस्तों, मोरपंख को भी वेद ग्रंथों में एक एक चमत्कारी यंत्र माना गया है। इसे घर में रखने मात्र से आर्थिक संकटों से मुक्ति मिलती, लेकिन अगर आप सोते समय अपने तकिए के नीचे एक मोर पंख रखकर सोते हैं तो आपको इसके कई गुना अधिक लाभ प्राप्त होंगे। आपके जीवन में धन का आगमन होगा और धन से जुड़ी सभी समस्याएं धीरे धीरे खत्म होने लगेगी। आप रोज अपने तकिए के नीचे मोरपंख रखकर सो जाएं और सुबह उठने के बाद उसके दर्शन अवश्य करें। इससे भाग्य आपका साथ देता है।
हिंदू धर्म में तुलसी के पत्तों को सबसे अधिक पवित्र माना जाता है। यह धार्मिक और आध्यात्मिक दोनों तरह से हमारे लिए लाभकारी ही होते हैं। ज्योतिष के अनुसार अगर सोते समय तकिए के नीचे तुलसी के पत्ते रखकर सोते हैं तो आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही आपके जीवन में सकारात्मकता बनी रहेगी और नेगेटिव पूजा आपके आसपास भी नहीं भटकेगी। लेकिन ध्यान रहे, रात्रि के समय तुलसी के पत्ते न तोड़े। आप सुबह उठकर तुलसी के पत्ते तोड़कर कर रखे। तुलसी के पत्तों को इस्तेमाल के बाद फेंकना नहीं चाहिए। इसे आप मिट्टी में दबा दें अथवा जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, सोते समय अगर आप तकिए के नीचे एक रुपए का सिक्का रखकर सोते हैं तो आपको मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो सकती है। आप रोज अपने तकिए के नीचे एक रुपए का एक सिक्का रख दें और सुबह उठने के बाद वह सिक्का किसी गरीब व्यक्ति को दान में दे। ऐसा आप पंद्रह दिनों तक करें, इससे धीरे धीरे आपकी धन से जुड़ी समस्या खत्म हो जाएगी और आपके धन में वृद्धि होगी। रविवार के दिन सोते समय एक गिलास में दूध लें और इसे सिरहाने रखकर सो जाएं। सुबह उठकर नहा धोकर उस दूध को किसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दें, इससे धन संबंधी समस्याएं दूर होंगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप सोते समय अपने तकिए के नीचे आवश्यकता के अनुसार इन चीजों को रख सकते हैं और मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक अवश्य करके जाएं।